बच्चों Divine Public School Mohanapur Gorakhpur class ninth Hindi online classes में आप सभी का स्वागत है। बच्चों, आप लोगों के बीच प्रस्तुत हूँ एक नया वीडियो लेकर, जिसके माध्यम से हम लोग कक्षा नौवीं की हिंदी पाठ्य पुस्तक क्षितिज भाग एक के अंतर्गत संकलित कविता पाठ तीन सवैये के बारे में पढ़ेंगे, समझेंगे और जानकारी प्राप्त करेंगे, जिसके रचयिता हैं रसखान। कवि परिचय। रसखान कवि हिंदी साहित्य के कृष्ण भक्त कवि थे। उनका पूरा नाम सैयद इब्राहिम था। उनका जन्म सन 1548 में हुआ माना जाता है। वे दिल्ली के आसपास के रहने वाले थे। वे मूलतः मुसलमान थे। मुसलमान होते हुए भी ये जीवन भर कृष्ण की भक्ति में डूबे रहे। इनकी भगवत भक्ति को देखकर गोस्वामी विट्ठल नाथ जी ने इन्हें अपना शिष्य बना लिया। कहते हैं कि उन्हें श्रीनाथ के मंदिर में कृष्ण के साक्षात दर्शन हुए, तभी से वे ब्रजभूमि में रहने लगे और फिर आजीवन वहीं रहे। सन 1628 के लगभग उनकी मृत्यु हुई। रचनाएँ। रसखान की दो काव्य रचनाएँ हैं, सुजान रसखान और प्रेम वाटिका। प्रेम वाटिका में प्रेम से संबंधित दोहे हैं तथा सुजान रसखान में कृष्ण प्रेम पर कवित्त और सवैये हैं। भाषा शैली। रसखान की भाषा ब्रजभाषा है। वे अपनी मधुर, सरल और सरल भाषा के लिए प्रसिद्ध हैं। उनकी भाषा में कहीं आडंबर नहीं है, कहीं अलंकारों की भरमार नहीं है। उनके शब्दों में झरने सा मधुर प्रवाह है। दोहा, कवित और सवैया तीनों छंदों पर उनका पूरा अधिकार है। इन तीनों छंदों में उन्होंने अपनी रचनाएँ की हैं। सवैये के प्रयोग में तो उन्होंने रस ही घोल दिया है। निश्चय ही रसखान रस की खान है। पाठ परिचय। पहले और दूसरे सवैये में कृष्ण और कृष्ण भूमि यानी ब्रजभूमि के प्रति रसखान कवि का अनन्य प्रेम और समर्पण भाव व्यक्त हुआ है। तीसरे छंद में कृष्ण के सुंदर रूप पर मोहित गोपियों की उस मुक्ता का चित्रण है जिसमें वे स्वयं कृष्ण का रूप धारण कर लेना चाहती हैं, उनके रंग में रंग जाना चाहती हैं। चौथे छंद में कृष्ण की मुरली की धुन और उनकी मुस्कान के अचूक प्रभाव तथा गोपियों की विवशता का वर्णन है। आइए बच्चों, अब हम चलते हैं सवैये कविता की ओर। चलिए पढ़ते हैं इस सवैये कविता को। मानुष हूँ तो वही रसखान बसों ब्रज गोकुल गांव के ग्वारन, जौ पशु हूँ तो कहा बस मेरो चरौ नित नंद की धेनु मझारन। पाहन हूँ तो वही गिरि को जो कियो हरि छत्र पुरंदर धारन, जौ खग हूँ तो बसेरो करो मिली कालिंदी कूल कदम्ब की डारन। शब्दार्थ। मानुष, मानुष माने होता है मनुष्य। बसों, बसों माने होता है बसूं, रहूं। ग्वारन, ग्वारन माने होता है ग्वालों के। कहा बस, कहा बस माने होता है क्या बस। चरों, चरों माने चरूं। नित, नित माने सदा, हमेशा। धेनु, धेनु माने गाय। मझारन, मझारन माने मध्य। पाहन, पाहन माने पत्थर। गिरी, गिरी माने पर्वत। छत्र, छत्र माने छाता। पुरंदर, पुरंदर माने इंद्र, भगवान इंद्र। धारन, धारन माने धारण। खग, खग माने पक्षी। बसेरो, बसेरो माने निवास। कालिंदी, कालिंदी माने यमुना। कूल, कूल माने किनारा। डारन, डारन माने डालें। प्रसंग। प्रस्तुत सवैया छंद रसखान कवि द्वारा रचित है। इस सवैये छंद में रसखान कवि का कृष्ण और उनके जन्मभूमि के प्रति अनन्य प्रेम और समर्पण भाव प्रकट हुआ है। भावार्थ।
रसखान कवि कृष्ण और उनके ब्रजभूमि के प्रति अनुराग प्रकट करते हुए कहते हैं, यदि मैं अगले जन्म में मनुष्य बनूं तो गोकुल गांव के ग्वालों के बीच रहूं। यदि मैं पशु ही बन जाऊं, इसमें मेरा कुछ भी बस नहीं, तो चाहता हूं कि गाय बनकर रोज नंद की गायों के बीच ब्रजभूमि पर विचरण करूं, चरा करूं। यदि मैं पत्थर बनूं तो उसी गोवर्धन पर्वत का पत्थर बनूं जिसे इंद्र के क्रोध से बचने के लिए कृष्ण ने छाते के रूप में अपनी अंगुली पर धारण किया था। यदि मैं पक्षी बनूं तो यमुना के तट पर कदम्ब की डालों के बीच अपना बसेरा बनाऊं। इस प्रकार रसखान कवि ब्रजभूमि से अपना संबंध बनाए रखना चाहते हैं। भाषा ब्रजभाषा है। सवैया छंद का प्रयोग हुआ है। अनुप्रास अलंकार का सुंदर प्रयोग हुआ है। दूसरा सवैया। या लकुटी अरु कामरिया पर राज तिहुपुर को तज डारों। आठों सिद्धि नौ निधि के सुख नंद की गाय चराई विसारों। रस खान कबो इन आखिन सो ब्रज के बन बाग तड़ाग निहारों। कोटि के एकल धौत के धाम करील के कुंजन ऊपर वारों। शब्दार्थ। या या मने इस, लकुटी लकुटी मने लाठी, और और मने और, कामरिया कामरिया मने कंबल, तिहु तिहु माने तीनों, पुर पुर मने नगर, तज डारो तज डारो मने त्याग दूं, आठों सिद्धि आठों सिद्धि मने आठों सिद्धियां, आठों सिद्धियाँ हैं, अणिमा, महिमा, गरिमा, लघिमा, प्राप्ति, प्राकाम्य, ईशित्व, वसित्व। नौ निधि नौ निधि मने नौ निधियाँ, ये नौ निधियाँ हैं। पद्म, महापद्म, शंख, मकर, कच्छप, मुकुंद, कुंद, नाल, खर्व, कुबेर की निधियाँ। विशारों विशारों मने भूलूं। तड़ाग तड़ाग मने तालाब। निहारों निहारों मने देखूँ। कोटिक कोटिक मने करोड़ों। कलधौत कलधौत मने सोना। धाम धाम मने घर। कुंजन कुंजन मने लताओं के घर। वारों वारों मने न्योछावर करूँ। प्रसंग। इस समय में भी रसखान कवि का कृष्ण और ब्रजभूमि के प्रति अनन्य प्रेम और समर्पण भाव प्रकट हुआ है। भावार्थ। रसखान कवि कहते हैं, कृष्ण की लाठी और कमली के बदले मैं तीनों लोकों का राज भी खुशी से त्याग दूँ। नंद की गायों को चराने के बदले संसार की आठों सिद्धियों और कुबेर की नौ निधियों के सुखों को भी छोड़ दूँ। कब मैं अपनी आँखों से ब्रज प्रदेश के वनों, उपवनों और तालाबों को देख सकूँगा? करील के घने लताओं की छाया को देखकर तो मन होता है कि इनमें निवास करने के लिए करोड़ों सोने के महलों को भी इन पर न्यौछावर कर दूँ। रसखान को ब्रजभूमि से गहरा लगाव है। वे वहाँ के वन बगीचों, सरोवरों और करील कुंजों को निहारते रहना चाहते हैं। इसी बहाने वे कृष्ण का दर्शन चाहते हैं। उनके सामने उन्हें अन्य सभी सुख फीके जान पड़ते हैं।
यहाँ रसखान कवि का कृष्ण से गहरा प्रेम होने के कारण उनके ब्रजभूमि के प्रति अनन्य प्रेम और समर्पण भाव प्रकट हुआ है। भाषा ब्रजभाषा है। सवैया छंद है। अनुप्रास अलंकार का प्रयोग हुआ है। तीसरा सवैया। मोर पखा सिर ऊपर राखियों गुंज की माल गरे पहिरौंगी। ओढ़ी पीतम्बर लैल कुटी बन गोधन ग्वारन संग फिरौंगी। भाव तो ओही मेरी रसखान सो तेरे कहे सब स्वांग करौंगी। या मुरली मुरली धर की अधरान धरी अधरान धरौंगी। शब्दार्थ, मोर पखा। मोर पखा माने होता है मोर के पंखों से बना मुकुट। गुंज। गुंज मने घुंघची, एक पौधे पर उगने वाला विशेष प्रकार का दाना। गरे गरे मने गले में। पीतम्बर पीतम्बर मने पीला वस्त्र। लकुटी लकुटी मने लाठी। गोधन गोधन मने गायें। ग्वारन ग्वारन मने ग्वालों। भावतो भावतो मने अच्छा लगता है, लुभाता है। स्वांग स्वांग मने रूप धारण करना, भेष बनाना। मुरलीधर मुरलीधर मने कृष्ण। अधरान अधरान मने होठों पर। धरी धरी मने रखी हुई। अधरा अधरा मने होठों पर। धरौंगी धरौंगी मने रखूँगी। प्रसंग। इस छंद में कृष्ण के सुंदर रूप पर मोहित गोपियों की उस मुग्धता का चित्रण है जिसमें वे स्वयं कृष्ण का रूप धारण कर लेना चाहती हैं, वे उनके रंग में रंग जाना चाहती हैं। भावार्थ। कृष्ण से अनुराग रखने वाली एक गोपी सखी अपनी दूसरी गोपी सखी से कहती है, हे सखी, मैं कृष्ण के प्रेम में अपने सिर पर मोर पंखों का बना मुकुट पहन लूँगी, अपने गले में गुंजा की माला डाल लूँगी कृष्ण जैसा रूप धारण करने के लिए मैं कृष्ण के ही जैसे पीले वस्त्र भी धारण कर लूँगी। और क्या कहूँ, मैं तो कन्हैया की तरह अपने हाथों में लाठी लेकर गायों और ग्वालों के संग बन बन उन्हें चराती घूमती रहूँगी। वह कृष्ण मेरे मन को बहुत लुभाता है, उससे मुझे बहुत ही प्रेम है, इसलिए तेरे कहने पर मैं यह सारा स्वांग रच लूँगी, सारा भेष बना लूँगी। परंतु ऐ सखी, कृष्ण ने जिस मुरली को अपने होठों पर रखा है, उस मुरली को मैं किसी भी हालत में अपने होठों पर नहीं रखूँगी। यही वह मुरली है जिसके कारण कृष्ण ने हमें भुला दिया है। इसी के कारण मेरा कृष्ण मुझसे दूर हुआ है। यहाँ एक गोपी का कृष्ण के सुंदर रूप पर मोहित होना एवं मुरली के प्रति ईर्ष्या भाव प्रकट हुआ है। श्री कृष्ण को मुरलीधर कहा गया है। वे यमुना नदी के किनारे बंसी बजाया करते थे। उनके इसी रूप पर गोपियां मुग्ध थीं, इसलिए उन्हें मुरलीधर कहा गया है। अनुप्रास अलंकार का प्रयोग हुआ है। मुरली मुरली धर की अधरान धरी अधरान धरौंगी में अनुप्रास और यमक अलंकार है। भाषा ब्रजभाषा है, सवैया छंद है। चौथा सवैया। कानन दय अंगुरी रहिबो जबहि मुरली धुनि मंद बजै हैं। मोहनी तानन सो रस खानी अटा चढ़ी गोधन गए हैं तो गए हैं। टेरी कहो सिगरे ब्रजलोगन कालिको कितनो समुझै हैं। मायरी वा मुख की मुस्कानी संहारी न जय हैं न जय हैं न जय हैं।
शब्दार्थ, कानन कानन में होता है कानों में, दय दय मने देकर, अंगुरी अंगुरी मने अंगुली, रहिबो रहिबो मने रहूँगी, धुन धुन मने धुन, बजय है बजय है मने बजाता है, मोहनी मोहनी मने मोहित करने वाली, तानन तानन मने तानों से, अटा अटा मने अट्टालिका, महल, गोधन गोधन मने एक लोकगीत जिसे श्री कृष्ण गाया करते थे। गए है गए मने गाए, टेरी टेरी मने पुकार कर बुलाना, सिगरे मने सारे, काल काली मने कल, कोऊ कोऊ मने कितना ही, माईरी माईरी मने हे माँ, संहारी न जय है, संहारी न जय है माने होता है संभाली नहीं जाएगी। प्रसंग, प्रस्तुत सवैया रसखान कवि द्वारा रचित है। इस सवैया छंद में कृष्ण की मुरली की धुन और उनकी मुस्कान के अचूक प्रभाव तथा गोपियों की व्यवस्था का वर्णन हुआ है। रसखान कवि कहते हैं कि कृष्ण की बंसी की धुन से मोहित एक गोपी कहती है, हे सखी, जब कृष्ण धीरे धीरे मधुर स्वर में मुरली बजाएँगे तब मैं तो अपने कानों में उंगली दे लूँगी, जिससे कि बंसी का मोहक स्वर मुझ पर जादू न डाल सके। फिर वह मनमोहन कृष्ण चाहे अट्टालिकाओं पर, ऊँचे ऊँचे भवनों पर, महलों पर चढ़ चढ़कर भी अपनी मोहिनी तान छेड़ता रहे तो छेड़े, गोधन गाता रहे तो गाए, मुझ पर उसका कोई प्रभाव न पड़ेगा। परंतु यदि किसी प्रकार उस कृष्ण की मधुर बंसी की धुन मेरे कानों में पड़ गई तो फिर क्या होगा, मैं नहीं कह सकती। हे ब्रज के लोगों, मैं तुम्हें पुकार पुकार कर कह रही हूँ, सब सुन लो, चाहे तब फिर मुझे कोई कितना ही समझाए, मेरी मस्ती कम नहीं होगी, मैं समझने वाली नहीं हूँ। हे मेरी माँ, कृष्ण के मुख की मुस्कान ऐसी मनोहर है और मनमोहक है कि उसके जादू से किसी प्रकार बचा नहीं जा सकता। उसका सुख तो मैं चाह कर भी संभाल नहीं सकूँगी। अर्थात कृष्ण की मोहक मुस्कान के बस में होकर जब मोहिनी में मैं बौराई सी फिरूँगी, तब मुझे कोई न टोकना। भाषा ब्रजभाषा है, छंद सवैया छंद है। अनुप्रास अलंकार का सुंदर प्रयोग हुआ है। नौ जय है पद की तीन बार आवृत्ति से पंक्ति का सौंदर्य और प्रभाव कई गुना बढ़ गया है। इसमें गोपिका की मुग्ध मनोदशा का सुंदर चित्रण हुआ है। गोपी कानों में अंगुली इसलिए देना चाहती हैं क्योंकि उसे कृष्ण के बस में हो जाने का खतरा है। उसे लगता है कि वह मुरली की तान सुनकर स्वयं को संभाल नहीं पाएगी। इस प्रकार रसखान कवि ने अपने इस सवैये कविता के माध्यम से भक्ति, प्रेम और समर्पण की भावना को जगाया है। रसखान कवि का कृष्ण और उनके जन्मभूमि के प्रति जो प्रेम, भक्ति और समर्पण की भावना व्यक्त हुई है, वैसा ही प्रेम, वैसी ही भक्ति, वैसी ही समर्पण की भावना प्रत्येक मनुष्य के अंदर होनी चाहिए।
हमें अपने जन्मभूमि से अटूट प्रेम करना चाहिए और उसके प्रति समर्पित रहना चाहिए। ओके स्टूडेंट्स, इस वीडियो व्याख्यान में शुरू से अंत तक जुड़े रहने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।